गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? दोस्तों, मैं आपकी दोस्त सुमन शर्मा फिर से आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नई हेल्थ रिलेटेड वीडियोस के साथ हाजिर हूँ। और दोस्तों, आपकी हेल्थ ही मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके पेट के अंदर जो है बहुत सारी दिक्कतें रहती है, जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा gas बनती है, acidity बहुत ज़्यादा रहती है, आपको खाया पिया नहीं लगता है, या एक्सेसिव आपको जो है constipation रहती है, एक्सेसिव लूज मोशन रहते हैं, ये सारी समस्याएँ क्यों होती है, किस वजह से दो, दोस्तों हमारे शरीर के अंदर इस तरह की प्रॉब्लमें आती हैं और हमारा जो है क्या जो है ऐसा खाना चाहिए जिससे हमें ये प्रॉब्लमें जो है कंट्रोल में हो जाए, हमें जो है इस तरह की दिक्कत ना आए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जो है हमें जब भी कोई भी बीमारी स्टार्ट होती है, सबसे पहले जो है हमारे पेट से संबंधित ही हमें प्रॉब्लमें स्टार्ट होनी शो होती हैं कि हमें जो है सिम्टम हमारा पेट ही देता है। अगर हम एक्सेसिव खाना खाते हैं तब भी हमें सिम्टम पेट देगा, अगर कम खाते हैं तब भी हमें जो है हमारे पेट से ही पता चलता है, या फिर हमें जो है बहुत ज़्यादा मोटापा आ जाता है तो भी हमारा पेट ही बहुत बड़ा होता है। पेट से संबंधित जितनी भी प्रॉब्लम होती है दोस्तों, तो आगे चल के हमें जो है हर हर तरह की प्रॉब्लम को जो है फेस आउट करवाती है जो हमारे शरीर के अंदर होने वाली होती है। तो दोस्तों अगर हमारा पेट ही ठीक होगा, तंदुरुस्त होगा, तो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैं आज आपके लिए बहुत ही बेस्ट सोल्यूशन बताऊंगी, बहुत ही बेस्ट जो है होममेड तरीका बताऊंगी। इसको करके दोस्तों आप अपनी इस तरह की प्रॉब्लमों से निजात पा सकते हो, बहुत सारा आराम पा सकते हो। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और दोस्तों चैनल को ज़रूर Subscribe कर दें, क्योंकि इस चैनल पे मैं बहुत सारे वीडियो आपके लिए लाती रहती हूँ। और दोस्तों मेरा एक और नया चैनल जो है मैंने स्टार्ट किया है, उस पर मैं आपको बहुत सारे धार्मिक वीडियोस डालूंगी, अपने धर्म से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आपको लेके आऊँगी। साथ में ब्लॉग चैनल मैंने बना रखा है दोस्तों, आपको बताऊंगी कि हमारी रहूँगी। तो दोस्तों आप उस चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें, उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट करके जो है उस चैनल पे भी ज़रूर जाएँ और चैनल को ज़रूर Subscribe करें। अपना सपोर्ट और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखें अपनी बहन सुमन पे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसे कि आज मैं बता रही हूँ कि आपको हेल्थ जो है इम्पोर्टेंट होती है हमारे लिए। सबसे पहले होती है दोस्तों निरोगी काया। अगर हमारी निरोगी काया नहीं होगी, हम लोग जो है बीमार रहेंगे तो हम अपनी माया का भी कुछ नहीं कर सकते, वो वेस्ट ही जाएगी। तो हमें अपने शरीर का ध्यान रखना चाहिए, अपनी सेहत को जो है मेंटेन करके रखना चाहिए, अपनी हेल्थ को हेल्दी और फिट बनाना चाहिए। अपने शरीर को जितना ज़्यादा ज़्यादा बीमारियाँ लगेंगी उतना ही जो है हमारा वेस्ट ऑफ पैसा जाएगा, मनी जो है हमारा वेस्ट होगा, हम कुछ भी इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे, कुछ भी अपने बच्चों के लिए जो है कर नहीं पाएंगे और ना ही हम लोग जो है अपने शौक़ पूरे कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पेट से संबंधित आपको कोई भी दिक्कत रहती है तो उस सारी दिक्कतों का आपको जो है एक ही होममेड सोल्यूशन बताऊंगी। इस अगर होममेड तरीके को, इस नुस्खे को आप करते हो तो आपको दोस्तों बहुत ही जल्दी जो है खाया पिया पचेगा, आपका जो है अच्छे से आप फ्रेश होंगे। सुबह के टाइम आपको जो है फ्रेशनेस महसूस होगी, पेट से संबंधित आपको कोई भी दिक्कतें नहीं होगी। आपने देखा होगा, सुना होगा दोस्तों, जब भी हम मोस्टली जो है लोगों को अपने आप ही अपने सिम्टम पता चल जाते हैं। जब भी हम इस तरह का भोजन खाते हैं, जैसे कि तला हुआ भोजन खाते हैं, मैदे वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं या मिर्च मसाले वाली चीज़ें खाते हैं, तो हमें सबसे पहले तो gas बहुत ज़्यादा बनती है। कुछ लोगों को इतनी gas बनती है कि उनके सिर में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। कुछ लोगों को gas पास होती है, इतनी ज़्यादा पास होती है कि दूसरा इंसान उनके पास बैठ भी नहीं सकता है। तीसरी चीज़ ये होती है दोस्तों कि जब भी आपको जो है इस तरह की प्रॉब्लम होती है, पेट से संबंधित दिक्कतें होती है, तो मुँह से बहुत ज़्यादा बदबू आती है। तो ये सारे सिम्टम जो है अगर आपके साथ भी हो रही हैं तो आपको पेट से संबंधित बहुत सारी दिक्कतें हो रही हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, एक तो आपको अपना खाने पीने का जो है रूटीन बदलना है, खाने पीने का स्टाइल में चेंजिंग करनी है, खाने पीने का जो है नज़रिया बदलना है, तरीका बदलना है। होता यही है दोस्तों कि हम अपना खाया पिया जो हम खा रहे हैं वो अच्छा नहीं खा रहे हैं, इसीलिए जो है हमारे पेट के अंदर gas बन रही है, acidity बहुत ज़्यादा बन रही है, कब्ज़ रह रही है या लूज मोशन बहुत ज़्यादा रह रहे हैं, खट्टी डकारें आ रही हैं, gas बहुत ज़्यादा निकल रही है या gas सिर पे चढ़ रही है, मुंह से स्मेल आ रही है, ये सारे सिम्टम हो जाते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले मैं बता दूं आपको क्या करना है। एक तो आपको जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पानी पीना है, क्योंकि पानी पीने का हमें कोई टैक्स नहीं लगता है और हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है पानी। पानी से जो है हमारे शरीर को डिहाइड्रेट होने से बचाता है, हमें जो है बहुत सारे बेनिफिट देता है, हमारी किडनी को जो है फ़िल्टर करता है, हमारे ब्लड को भी फ़िल्टर करने का काम करता है, ब्लड को प्यूरिफाई करता है और साथ में दोस्तों हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है पानी। तो पानी आपने जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पीना है, कम से कम दो से तीन लीटर पानी तो आप डेली पिएँ। अगर इतना भी नहीं पिया जाता है तो आप जो है सात से आठ गिलास डेली का मान लें, तो आपको जो है दोस्तों धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी और फिर आगे चल के वो आदत इतने ज़्यादा फ़ायदे आपको देने वाली है कि आप खुद ही महसूस कर लोगे अपने शरीर के अंदर। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं दोस्तों, दूसरी चीज़ होती है हमारा खाने का तरीका कैसा है। हम जो है बहुत एक्सेसिव खा रहे हैं या फिर हमारा टाइम टेबल ही नहीं है। आप नाश्ता अगर नौ बजे करते हो तो लंच आपका सिर्फ और सिर्फ ये हो जाना चाहिए, एक से डेढ़ बजे के बीच में आपका लंच हो जाना चाहिए। और डिनर जो है दोस्तों आपका जो है जितना जल्दी हो सके मिनिमम आठ बजे तक आपका डिनर हो जाना चाहिए, अगर आप दस बजे सोते हो तो।
तो कम से कम इस तरह का अगर रूटीन बनेगा तो हमें जो है पेट से संबंधित कोई भी दिक्कत नहीं होगी और बहुत ज़्यादा फ़ायदे ही फ़ायदे हमारे शरीर में होंगे। तो मैं आपको बता दूं कि होममेड तरीका आपको क्या करना है। आपको जो है दोस्तों अजवाइन ले लेनी है। अजवाइन जो होती है दोस्तों ये हमारे घरों में हर टाइम अवेलेबल होती है, हर टाइम पाई जाती है। तो अजवाइन आपने लेनी है। अजवाइन को आपने जो है एक चम्मच अजवाइन आपने ले लेनी है और उसको जो है तवे के ऊपर रोस्टेड कर देना है, अच्छे से ब्राउन कर देना है ताकि हमारी अजवाइन का पाउडर बन जाए। हम हाथ से भी मसलें तब भी हमारी अजवाइन का पाउडर बन जाए। इस तरह का जो है आपने इसको रोस्टेड कर देना है। और दूसरी चीज़ आपने लेनी है दोस्तों काला नमक। काला नमक भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे शरीर के लिए। हमारे जो acidity बन रही होती है, खट्टी डकारें आ रही होती है या फिर आपके पेट के अंदर बहुत ज़्यादा gas बन रही होती है, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और जो अजवाइन होती है उसका तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब फ़ायदा होता है, ये आप सभी को ही पता है। तो ये पेट की बदहाजमी के लिए, पेट की हर तरह के रोग को ख़त्म करने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इन दोनों चीज़ों को ही आपने लेना है दोस्तों। जब भी आप खाना खाएं उसके कम से कम 10 से 15 मिनट बाद ही आपने जो है इन दोनों चीज़ों की एक फक्की बना लेनी है। अगर आप नमक कम खाना चाहते हो तो नमक की क्वांटिटी अपने हिसाब से डालें। और इन दोनों की फक्की आपने जो है गुनगुने पानी, एक गिलास या एक कप जो है जितना आप चाय पीते हो उतना कप जो है आपने खूब गर्म पानी पीना है और उसको सिप सिप करके आपने जो है उसके साथ ले लेना है फक्की को। इस फक्की को आपने कंटिन्यू रखना है, आपका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, बल्कि आपको फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे। आपके शरीर के अंदर जितनी भी ज़्यादा पेट से संबंधित प्रॉब्लमें होंगी सारी ख़त्म होंगी। जोड़ों से संबंधित अगर आपको प्रॉब्लमें होंगी, जैसे कि बात आपको रहती है, बात की समस्या आपको रहती है, आपके जॉइंट में दर्द रहता है, आपके जोड़ों में बहुत ज़्यादा जकड़न रहती है, अकड़न रहती है, मसल्स टाइट रहते हैं, मसल्स पेन रहते हैं, ये सारी समस्याओं से भी आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा इस फक्की को खाने के बाद। और उसके बाद दोस्तों आपने गर्म पानी ज़रूर लेना है। गर्म पानी के साथ आप आप लोगे तो ये दुगना फ़ायदा आपको देगा और देखना आपका पेट बहुत ज़्यादा हल्का होगा। और दोस्तों साथ में आपको गर्म पानी के फ़ायदे भी बता दूं कि ये आपके पेट को, अगर आपका पेट बहुत बड़ा हो रहा है, आपके पेट को भी कम करने में हेल्प करेगा, आपको जो है फ़ैट को कम करेगा, आपके फ़ैट को धीरे धीरे जो है निकालने की कोशिश करेगा, बाहर निकालेगा, आपके बैड टॉक्सिन्स को रिमूव करेगा, बहुत सारे फ़ायदे आपको देगा। तो इस एक होममेड तरीके से दोस्तों आप अपने पेट की सारी समस्याओं को ख़त्म कर सकते हो। बहुत ही लाजवाब जो है ये नुस्खा है दोस्तों, एक बार ज़रूर आजमा के देखें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये नुस्खा कैसा लगा है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और चैनल को Subscribe करना भी ना भूलें।